Pal Pal news के न्यूज रूम से मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। बीजेपी शासित राज्य मध्य प्रदेश की सरकार जो है वो अपनी ही मनोहर किस्से कहानियों के लिए जानी जाती है और मध्य प्रदेश सरकार का जो चेहरा सामने ना आए वो किसी से छिपा हुआ तो है नहीं, क्योंकि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा और खुद जो सूबे के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान द्वारा कुछ ऐसे कदम उठाए गए हैं जिस पर सवाल खड़े हो जाते हैं। अगर कोई हिंसा करता हुआ दिखाई देता है तो हिंसा करने वाले को इनके लोग जो हैं वो छुड़ा करके ले जाते हैं और जो हिंसा करने वाले को रोकने के लिए आगे आते हैं उनके घरों को तुड़वाने का काम जो है वो शिवराज सिंह सरकार द्वारा किया जाता है। और हमने तो मध्य प्रदेश की वो तस्वीर भी देखी है जहां तस्लीम चूड़ी वाले को पहले कुछ लोग पीटते हैं कि वो चूड़ी जिहाद फैला रहा है और जब इसका विरोध होता है तो कुछ हिंदूवादी संगठन के लोग थाने जाते हैं और अपने लोगों को छुड़ा करके वापस ले जाते हैं और इसका खामियाजा तस्लीम को भुगतना पड़ता है जो तीन महीने बाद जेल की सलाखों से बाहर आया है। ये सूरत हाल है मध्य प्रदेश का, जहां खुद अधिकारी और सरकार में बैठे हुए नुमाइंदे ये डिसाइड करते हैं कि कौन अपराधी है कौन नहीं। हालांकि इनके लोगों की अपराध में संलिप्तता पाई जाए तो हर कोई खामोश हो जाता है और उसको बचाने के लिए तैयार हो जाता है। ये तस्वीर लगातार मध्य प्रदेश से सामने आ रही है और एक ऐसी ही तस्वीर अब सामने आ रही है जहां मध्य प्रदेश के एक पुलिस अधिकारी ने मुसलमानों और सिखों को आतंकवादी करार दे दिया है। अगर मुसलमान हैं और सिख हैं तो वो डेफिनेटली आतंकवादी है। ये परिभाषा जो है शिवराज सिंह चौहान के पुलिस अधिकारी दे रहे हैं। क्या कुछ इस पूरी खबर का मामला सामने आ रहा है, इसे आपके सामने रखूंगा, पर उससे पहले एक अपील, अगर ये वीडियो आप YouTube पर देख रहे हैं तो YouTube पर हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलिए, बेल आइकॉन दबाइए ताकि नई वीडियो की अपडेट आप लोगों के साथ साझा की जा सके। और अगर ये वीडियो Facebook, Insta, Twitter पर देख रहे हैं तो इंस्टा, Twitter पर हमें फॉलो कीजिए और फेसबुक के पेज को लाइक करना ना भूलिएगा। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल के कटनी प्रवास के दौरान सुरक्षा व्यवस्था को लेकर पुलिस अधिकारी मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल के कटनी प्रवास के दौरान सुरक्षा व्यवस्था को लेकर पुलिस अधीक्षक सुनील जैन की ओर से जारी पत्र में मुसलमानों और सिखों को आतंकवादियों के साथ जोड़ने पर बवाल हो गया है और साथ ही साथ उन्होंने इस बवाल को जानबूझ करके खड़ा किया है। हालांकि मामले के तूल पकड़ने पर जिला पुलिस ने इस पर खेद जताया है और लेकिन कांग्रेस ने शिवराज सरकार से एसपी पर कार्रवाई की मांग की है। इस मामले पर सोशल मीडिया पर भी सख्त आपत्ति जताई जा रही है। आपको बता दें कि ट्विटर पर के के मिश्रा नामी एक यूजर्स ने इस पत्र को साझा करते हुए लिखा है कि वाह एसपी कटनी, आपको धन्यवाद। अभी तक बीजेपी ही देश के अन्नदाताओं व मुसलमानों को आतंकवादी मानती रही है। अब आपके नेतृत्व वाली पुलिस भी राज्यपाल के प्रवास के मद्देनजर इन्हें अधिकृत रूप से आतंकवादी मान रही है। आप एसपी हैं या बीजेपी के प्रवक्ता, ये सरकार निसंदेह आपको दंडित नहीं पद्मश्री से नवाजेगी। दरअसल कटनी के पुलिस अधिकारी सुनील जैन ने राज्यपाल के प्रवास के दौरान इस पत्र के जरिए सुरक्षा के लिए निर्देश जारी किए थे। पत्र में जारी निर्देश के बीच कॉलम नंबर 6 में लिखा गया है कि सिख, मुसलमान, जेके, एलएफ, उल्फा, सिम्मी, एलटीआई आतंकवादियों पर सख्त नजर रखी जाएगी। पत्र में लिखी इबारत सिख और मुसलमानों को आतंकवादियों की श्रेणी में रखने वाली प्रतीत हो रही है। इसी को लेकर बवाल मचा हुआ है। राज्यपाल मंगूभाई पटेल को मंगलवार को अल्प प्रवास पर कटनी आना था। राज्यपाल के आगमन पर सुरक्षा के लिए पुलिस महकमे को कटनी एसपी सुनील जैन के द्वारा सोमवार को पत्र जारी किया गया था। पुलिस अधीक्षक इस पत्र में आतंकवादियों पर कड़ी नजर रखने के साथ ही दो समुदाय का भी उल्लेख कर आतंकवादियों की श्रेणी में रख रहे हैं। सुरक्षा के लिए जारी निर्देशों के बीच कॉलम नंबर 6 में लिखा गया कि सिख, मुसलमान, जेकेएल, अल्फा सिम्मी, एलटीआई आतंकवादियों पर सख्त नजर रखी जाएगी। तो वहीं नरेंद्र सलूजा ने प्रदेश सरकार पर तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि शिवराज सरकार में क्या सिखों को आतंकवादियों की श्रेणी में रखा जाएगा? एक देशभक्त कौम के प्रति प्रदेश की पुलिस का ये रवैया बेहद दुखदाई है। सरकार कटनी एसपी पर इस मामले में कार्रवाई करे, अन्यथा ये समझा जाएगा कि यही भाजपा सरकार की भी सोच है। पत्रकार को ले पत्र को लेकर मचे बवाल के बाद अतिरिक्त पुलिस अधिकारी मनोज केडिया ने कहा कि अति महत्वपूर्ण व्यक्ति के प्रवास को लेकर सुरक्षा के मद्देनजर विभागीय स्तर पर गोपनीय पत्र जारी किया गया था, जिसमें टाइपिंग की गलती हो गई। विभिन्न विभाग की मंशा किसी समुदाय की भावना को आहत करना नहीं है। इस गलती के लिए दोषी कर्मचारियों को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। पुलिस प्रशासन इस मामले में खेद व्यक्त करता है और आगे ऐसा नहीं होगा।
ये दलीलें तो दे दी गई पुलिस प्रशासन द्वारा और ये कह दिया गया कि कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया गया है जो टाइपिंग में गलती हो गई थी, पर असल में जानबूझ करके मुस्लिम और सिख समुदायों को टारगेट करवाया गया पुलिस अधिकारियों द्वारा बीजेपी हुकूमत ने, जिसके चलते एक बवाल खड़ा किया जा सके। ये तस्वीर मध्य प्रदेश से सामने आ रही है, जहां खुले तौर पर सरकार और पुलिस अधिकारी सिखों और मुसलमानों को आतंकवादी करार दे रहे हैं। मैं ऐसी ही खबरों से आपको रूबरू कराता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।